So hello all the dear aspirants, उम्मीद करते हैं आपने CSIR NET के रिस्पॉन्स शीट से अपने मार्क्स कैलकुलेट कर लिए होंगे और अब आप ये जानना चाहते हैं कि आप JRF क्वालिफाई कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। तो इसके लिए हमने आपके लिए JRF predictor बनाया है जो आ-, आपको मिलेगा हमारी वेबसाइट के ऊपर। सबसे पहले आपको क्या करना है, गूगल पे लिखिए W W W I F S online dot com. जैसे ही आप वेबसाइट पर विजिट करते हैं आपको ऐसे येलो रंग की एक टेम्पलेट के अंदर दिखाई देगा क्वालिफिकेशन प्रेडिक्टर। इस क्वालिफिकेशन प्रेडिक्टर को जब आप क्लिक करेंगे तो आपको कुछ डिटेल्स भरने के बोलेगा, जैसे कि आपका नाम क्या है, आपका कॉन्टैक्ट नंबर, आपका रोल नंबर, आपकी कैटेगरी क्या है, आपका exam of course CSIR NET, और जो सब्जेक्ट आपने जिस सब्जेक्ट से भी दिया है वो आपको यहाँ फिल करना है। उसके बाद आप जब नेक्स्ट के ऑप्शन पे जाएंगे then you will get certain again columns जिसमें आपको कुछ डिटेल्स भरने हैं, जैसे कि पार्ट ए के अंदर आपको भरने हैं नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने करेक्ट हुए हैं। ये एक हाइपोथेटिकल डाटा है तो इसके ऊपर मत जाइएगा, ठीक है। You need to fill what number of questions जो आपने करेक्ट किए हैं एंड नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो आपके गलत हुए हैं। वैसे ही पार्ट बी में नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो करेक्ट किए हैं और वैसे ही पार्ट सी में जो नंबर ऑफ क्वेश्चंस गलत किए हैं, एंड पार्ट सी में भी आपको यही पैटर्न फॉलो करना है। उसके बाद आप प्रिडिक्ट द सिलेक्शन चांस पे जाएंगे, इस पे क्लिक करेंगे। ये हमने किस बेसिस पे बनाया है, तो जितने भी डाटा स्टूडेंट्स ने हमें भेजे हैं, साथ ही साथ प्रीवियस ईयर के एनालिसिस के बेसिस पे, तो ये हमने प्रिडिक्ट किया है, यहाँ मतलब ये हमने फ्रेम किया है, जिसमें आप अपनी चांसेस को, अ, पता कर सकते हैं कि आप JRF क्वालिफाई कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। जैसे ही आप फिल करेंगे फिर आपको यहाँ पे अपना फाइनल रिजल्ट दिखाई देगा कि आपके जो टोटल मार्क्स हैं ऑफकोर्स वो तो कैलकुलेट होके आ ही जाएंगे, साथ ही साथ आपको ये भी बता दिया जाएगा कि आप क्वालिफाई होने वाले हैं या नहीं होने वाले, ठीक है। उम्मीद करते हैं आप इस चीज का फायदा उठाएंगे और एग्जाम का रिजल्ट आने से पहले आप एक बार खुद भी चेक कर सकते हैं कि, अ, क्या वाकई में आप इस बार क्वालिफाई कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। Thank you so much everyone and happy learning.